सुपर हीरोज, हॉलीवुड और पॉप कल्चर के कुछ कमाल के अपडेट्स के साथ welcome back to Nerdy News. सबसे पहले कुछ बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और लेटेस्ट रिलीज पे आ जाते हैं, जहां है ड्यून 2। तो ड्यून पार्ट 2 को लेकर बहुत लोग बॉक्स ऑफिस कलेक्शन इसका जानना चाह रहे थे। तो अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तक इस मूवी ने ऑलरेडी 680 मिलियन डॉलर्स का कलेक्शन कर लिया है। और हाँ, इफ आपने ड्यून का पार्ट 2 अभी तक नहीं देखा है तो भाई अब इसका डिजिटल रिलीज भी होने वाला है जल्द ही, 16 अप्रैल को ही। तो हाँ, उसके बाद आराम से आप डिजिटली कहीं से भी देख सकते हो। मैंने ड्यून का पूरा यूनिवर्स तो एक्सप्लेन कर ही दिया है, वो वीडियो देख लेना, पूरा यूनिवर्स बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर हाँ, इस वीक एक नई सीरीज रिलीज हुई है अमेजॉन प्राइम पे, फॉलआउट करके, जो कि एक गेम का अडेप्टेशन है और इसकी इनिशियल रेटिंग काफी ज्यादा तगड़ी आई है। मतलब क्रिटिक्स ने इसको 94% की रेटिंग दी है और ऑडियंस ने 86% की, और इसके ऑनेस्ट अडेप्टेशन को काफी ज्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है। सारे के सारे एपिसोड्स अवेलेबल स्ट्रीम हो रहे हैं, आप लोग चाहो तो देख सकते हो, अपना फीडबैक शेयर कर सकते हो। लेटेस्ट रिलीज में अभी तो इतना ही था। अभी आ जाते हैं कुछ छोटे मगर मेजर अपडेट्स पे। उसके बाद हम लोग कवर करेंगे सिनेमा कॉन को, क्योंकि भाई सिनेमा कॉन से इस वीक भर भर के अपडेट्स आए हैं। तो हाँ, सबको एक एक करके कवर कर लिया जाएगा। इस सेक्शन में सबसे पहले है RDJ का रिटर्न। अब देखो, यहाँ पे मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि RDJ कहीं भी जाते हैं तो उनसे इंटरव्यू में एक कॉमन क्वेश्चन लोग हर जगह पूछते हैं कि क्या वो टोनी स्टार्क के कैरेक्टर में कभी रिटर्न करेंगे, जिस पर उन्होंने इस बार बहुत दिनों के बाद बोला है कि हाँ, वो हैप्पी हैं अपने उस कैरेक्टर को रिप्राइज करने के लिए, फिर से प्ले करने के लिए। ऐसा होता है या नहीं, क्योंकि बहुत सारे रिपोर्ट्स ऐसे भी आए थे कि सीक्रेट वॉर्स जो मूवी आएगी उसमें इस कैरेक्टर का फिर से रीअपीयरेंस हो सकता है, इसके किसी वेरिएंट का रीअपीयरेंस हो सकता है। तो let's see RDJ और टोनी स्टार्क को लेकर फ्यूचर क्या होता है। इसके बाद बात करते हैं अपने कैंग द कॉन्करर की, मतलब जोनाथन मेजर्स की। तो हाँ, इसको लेकर ये अपडेट है कि इनको एक साल के लिए सेंटेंस किया गया है। टेंशन नहीं लो, किसी जेल में किसी प्रिजन में नहीं, बल्कि इनको काउंसलिंग को लेकर सेंटेंस किया गया है। मतलब डेली के डेली इनको एक काउंसलिंग लेनी पड़ेगी डोमेस्टिक वायलेंस के अगेंस्ट। एक तरह से ये साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग होगी ये सब सिनेरियो हैंडल करने के लिए, और इन्हें एक साल तक रेगुलर ये करना होगा और कोर्ट में रिपोर्ट करना होगा। तो हाँ, इससे ये हो जाता है कि ये बात तो पक्की हो गई है कि उनको गिल्टी पाया गया है और इसका इंपैक्ट उनके करियर पे तो हो ही रहा है। इसके बाद एक छोटा सा अपडेट है डेयरडेविल बॉर्न अगेन को लेकर, जहां ये अपडेट आई है कि वनेसा फिस्क की जो कैरेक्टर थी नेटफ्लिक्स वाले शो में, वही कैरेक्टर उसी एक्ट्रेस के साथ डेयरडेविल बॉर्न अगेन में रिटर्न कर रही है। इनिशियली ऐसे अपडेट्स आए थे कि डेयरडेविल बॉर्न अगेन में वनेसा फिस्क के कैरेक्टर को रिकास्ट कर दिया गया है और नई एक्ट्रेस इसको प्ले करने वाली है, पर अब ये कंफर्मेशन आ चुकी है कि ऐसा नहीं है, ओरिजिनल एक्ट्रेस ही यहाँ भी रिटर्न करने वाली है। और इसके बाद एक मेगा अपडेट है टीनेज म्यूटेंट निंजा टर्टल की लाइव एक्शन एक मूवी को लेकर, जहां ये खबर आई है कि एक नई लाइव एक्शन अडेप्टेशन की जा रही है Teenage Mutant Ninja Turtle the Last Ronin करके। और हाँ, इसमें मेगा अपडेट ये है कि ये एक आर रेटेड मूवी होने वाली है। मतलब हाँ, कुछ खतरनाक धमाका हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा। फिर इसके बाद गॉडजिला एक्स कॉन्ग के सक्सेस को देखते हुए मॉन्स्टरवर्स के series Monarch Legacy of Monsters के सीजन टू को रिन्यू कर दिया गया है। और आपको पता ही होगा कि मूवीज में ये लोग बड़े बड़े मॉन्स्टर्स की फाइट दिखाते हैं और जो भी स्टोरी वहां से मिसिंग होती है वो इस सीरीज में कंटिन्यू की जाती है। तो हाँ, मे बी गॉडजिला एक्स कॉन्ग की जो बैक स्टोरी होगी वो हमें इसी सीरीज में देखने को मिलेगी। Then the boys season four को लेकर ये अपडेट आई है कि भाई इसका पोस्ट प्रोडक्शन भी अब कंप्लीट हो चुका है। मतलब हर एंगल से ये सीरीज अब पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है, कोई काम पेंडिंग नहीं है और जल्दी इसके प्रमोशन को जोरों शोरों से किया जाएगा और तेरह जून को इसको रिलीज भी कर दिया जाएगा। और इसके बाद आपने ट्रांसफॉर्मर्स की पिछली मूवी देखी होगी तो उसके पोस्ट क्रेडिट सीन में जी आई जो का एक हिंट मिला था कि भाई यहाँ क्रॉसओवर होने वाला है। तो हाँ, अब ये ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया कि ट्रांसफॉर्मर्स और जी आई जो की क्रॉसओवर वाली मूवी जल्द ही आने वाली है। और फिर गेम ऑफ थ्रोन्स का यूनिवर्स तो सबको ही पसंद आता है, तो इसको लेकर ये अपडेट है कि इनिशियली ऐसा सोचा जा रहा था कि जॉन स्नो के कैरेक्टर पे एक डेडिकेटेड सीरीज बनाई जाए, लेकिन अभी के लिए इस शो को कैंसिल कर दिया गया है। किट हैरिंगटन ने बोला कि इनिशियली ये सब डिस्कशन में था, लेकिन कोई प्रॉपर स्टोरी इस कैरेक्टर को लेकर नहीं मिली जिससे कि इसको कंटिन्यू किया जाए। तो हाँ, जॉन स्नो की सीरीज आने के जो चांसेस थे वो अब नहीं है, इसको कैंसिल कर दिया गया। फिर इसके बाद अवतार the last Airbender को तो आप जानते ही हो, इसी की एक एनिमेटेड मूवी आने वाली है एंग the last Airbender. तो हाँ, इसको लेकर ये अपडेट दिया गया है कि बैटिस्टा जो है वो इस मूवी में अपनी आवाज देने वाले हैं मेन विलन को। साथ ही एक्टर एरिक नैम अडल्ट एंग को अपनी वॉइस देंगे। फिर इसके बाद एलन रिचसन को तो आप सब जानते ही हो, तो हाँ, इनसे फिर से पूछा गया कि क्या वो ब्रूस वेन का कैरेक्टर, बैटमैन का कैरेक्टर प्ले करना चाहते हैं या नहीं, जिस पर उन्होंने फिर से बोला है कि वो दिल से इस कैरेक्टर को प्ले करना चाहते हैं। और सिंस उनसे सब लोग बार बार ये पूछते रहते हैं कि भाई बैटमैन प्ले करोगे या नहीं, तो उन्होंने बोला कि वो छत पर जाकर चिल्ला कर ये बोलने को रेडी है कि हाँ, वो ब्रूस वेन का कैरेक्टर डीसी यूनिवर्स में प्ले करना चाहते हैं। वैसे रिसेंटली हेनरी कैविल और एलन रिचसन की ये हैंडशेक वाली फोटो वायरल हो रही थी, जिसमें सब पॉइंट आउट कर रहे थे कि भाई इवन हेनरी कैविल के सामने एलन रिचसन कितने ह्यूज लगते हैं। तो हाँ, क्या आप लोग एलन रिचसन को as Bruce Wayne DC universe में देखना चाहोगे या नहीं, कमेंट में जरूर बताना। और फिर इसके बाद स्कैरी मूवी के बारे में तो सब जानते हैं, तो हाँ, इस यूनिवर्स का रिबूट होने वाला है और फिर से इसकी मूवी स्टार्ट होने वाली है। तो यार ये थे छोटे मगर मेजर अपडेट्स। अब आगे आ जाते हैं सिनेमाकॉन पे, जहां सबसे पहले सिनेमाकॉन में दिखाए मार्वल से रिलेटेड सारे अपडेट्स को कवर कर लेता हूं। तो सबसे पहले तो सिनेमाकॉन में डेडपूल एंड वुल्वरीन का एक्सक्लूसिव फुटेज दिखाया गया नाइन मिनट्स का। ऑब्वियसली एक्सक्लूसिवली वहां के विजिटर्स के लिए अवेलेबल था, लेकिन इसमें जो भी कुछ दिखाया गया है उसका पूरा डिस्क्रिप्शन आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हो। इस डिस्क्रिप्शन से सबसे मेजर पॉइंट यही रहेगा कि यहाँ डेडपूल ने सीक्रेट वॉर्स को भी मेंशन किया था, सैक्रेड टाइमलाइन का भी यहाँ मेंशन था और सबसे मेन Thor का यहाँ कैमियो भी था। मतलब Thor का अपीयरेंस Deadpool 3 में होने वाला है, ये बात कंफर्म्ड है। सिनेमाकॉन में ही इस मूवी का ये एक नया कॉन्सेप्ट आर्ट भी रिवील हुआ। साथ ही इस मूवी के official concept artist Andy Park ने ये Deadpool का इमेज भी शेयर किया है। इसके बाद सिनेमाकॉन में ही Captain America Brave New World का ही एक नया फुटेज रिलीज किया गया, जिसका डिस्क्रिप्शन आप अभी स्क्रीन पे देख ही रहे हो। और साथ ही एंटरटेनमेंट वीकली की तरफ से पब्लिकली ये दो नए ऑफिशियल स्टिल इमेजेस भी रिलीज किए गए। और हाँ, यही थंडरबोल्ट्स का भी एक ऑफिशियल पैनल हुआ, जहां थंडरबोल्ट्स का ये एक ऑफिशियल न्यू लोगो रिवील कर दिया गया है। इस मूवी के टाइटल के आगे एस्ट्रिक का सिंबल लगा है, जिसके बारे में जब केविन फाइगी से पूछा गया तो उन्होंने यही बोला कि अभी वो कुछ भी रिवील नहीं करेंगे, जब इसका ट्रेलर या टीजर आएगा तब इसके बारे में आगे बात की जाएगी। फिर इसके बाद सिनेमाकॉन के डीसी के पैनल की तरफ बढ़े तो ऑब्वियसली सबको पता ही होगा कि यहाँ जोकर का first official teaser trailer release कर दिया गया। इसके इंग्लिश ट्रेलर की बात करें तो यूट्यूब पे ऑलरेडी इसको 20 मिलियन से ऊपर के व्यूज मिल चुके हैं, लेकिन हिंदी में इसका ट्रेलर उतना नहीं चला है। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो लगभग इसमें 8 लाख व्यूज हैं। तो हाँ, ऐसा लग रहा है कि अभी इन्होंने इंडिया में इस मूवी को अच्छे से प्रमोट नहीं किया है, लेकिन फिर भी मैंने इसका ब्रेकडाउन डिटेल में कर दिया है, पूरा एनालिसिस कर दिया है, आप लोग चाहो तो वो वीडियो जरूर देखना। Then आपको मैंने बहुत पहले बताया था कि एक डॉक्यूमेंट्री बन रही है क्रिस्टोफर रीव पे, जो कि सुपरमैन का कैरेक्टर प्ले करते थे और बहुत ही ज्यादा पॉपुलर थे। तो हाँ, उनकी इसी डॉक्यूमेंट्री का एक टीजर भी दिखाया गया सिनेमाकॉन में। I guess सबको पता ही है कि इनकी एक ट्रेजिक स्टोरी रही है, जहां ये सुपरमैन के कैरेक्टर को प्ले करने के लिए फेमस थे ही, लेकिन बाद में इनको पैरालिसिस भी हो गया था। और डीसी की तरफ से सिनेमाकॉन में एक और मेजर पोर्शन रहा नए सुपरमैन को मूवी को लेकर, जहां इस मूवी को officially first full logo reveal कर दिया गया है, जो कि काफी सिमिलर है किंगडम कम के सुपरमैन से। तो हाँ, अभी इस मूवी की फिल्मिंग चल रही है, जल्द ही इसका टीजर या ट्रेलर रिलीज किया ही जाएगा। चलो अब आगे बढ़ते हैं सिनेमाकॉन के दूसरे मूवीज के पैनल पे, जहां सबसे पहले तो लायन किंग के यूनिवर्स में मुफासा की जो मूवी आ रही है उसका एक फर्स्ट टीजर दिखाया गया एक्सक्लूसिवली सिनेमाकॉन में ही। Then Moana 2 आ रही है, उसका भी फर्स्ट टीजर यहाँ दिखाया गया। फिर एलियन फ्रेंचाइज की जो मूवी आ रही है एलियन रोमुलस, उसके भी दो नए ऑफिशियल क्लिप्स यहाँ दिखाए गए हैं। और इनसाइड आउट 2 आ रही है तो उसके फर्स्ट 35 मिनट्स को सिनेमाकॉन में एक्सक्लूसिवली दिखा दिया गया। और ऐसे ही कुछ सिमिलर रहा Kingdom of the Planet of Apes का, जहां इसके फर्स्ट 13 मिनट्स की एक्सक्लूसिव स्क्रीनिंग वहां की गई। फिर सोनिक 3 आने वाली है, उसका भी फर्स्ट ऑफिशियल टीजर वहां रिवील किया गया। और फिर ट्रांसफॉर्मर्स की मूवी ट्रांसफॉर्मर्स 1 आ रही है तो उसका भी ऑफिशियल ट्रेलर वहां एक्सक्लूसिवली दिखाया गया और पब्लिकली ये लोगो रिवील कर दिया गया। फिर आप लोग डिस्पिकेबल मी 4 का भी वेट कर रहे हो तो इसका भी एक exclusive footage, exclusive heist scene वहां सिनेमाकॉन में दिखाया गया है। और साथ ही जो माइकल जैक्सन की बायोपिक आ रही है उसका भी फर्स्ट ऑफिशियल ट्रेलर वहां रिवील कर दिया गया। और इवन ये भी रिवील हुआ कि इस बायोपिक में 30 से ज्यादा गाने होने वाले हैं, जो कि एक्सपेक्टेड भी था। फिर जॉन विक के यूनिवर्स की बैलेरिना की जो मूवी आने वाली है जिसमें लीड में एना दी आर्मस हैं, उसका भी फर्स्ट ऑफिशियल ट्रेलर रिवील कर दिया गया है। और इवन ये भी रिवील हुआ है कि जॉन विक का जो कैरेक्टर है वो इस मूवी में रिटर्न होने वाला है। बैलेरिना की जो स्टोरी होने वाली है वो जॉन विक चैप्टर 3 के बाद की होगी और जॉन विक चैप्टर 4 के पहले की। तो यही रीजन है कि यहाँ जॉन विक तो दिखेगा ही। और इन the end Furiosa जो मूवी आ रही है मैड मैक्स यूनिवर्स की, तो उसका भी एक एक्सक्लूसिव फुटेज सिनेमाकॉन में दिखाया गया। Then जाते जाते अगर कुछ पोस्टर्स पे भी नजर डाल लें तो ड्यून पार्ट 2 का ये एक नया पोस्टर रिलीज किया गया रिसेंटली हुए सोलर इक्लिप्स को ध्यान में रखते हुए। फिर बैड बॉयज का ये एक नया ऑफिशियल पोस्टर रिलीज किया गया। Kingdom of the Planet of Apes का भी ये एक नया ऑफिशियल पोस्टर रिलीज किया गया और the fall guys का ये एक नया official poster and in the end Furiosa का ये एक नया ऑफिशियल पोस्टर। वैसे आपको पता ही होगा कि ऐसे कई सारे पोस्टर्स आप मेरे वेबसाइट drapster.com से परचेस कर सकते हो, जहां अभी सही में बहुत ही खतरनाक ऑफर चल रहा है, जिसमें आप अगर 4 पोस्टर खरीदते हो तो टोटल आपको 8 पोस्टर्स मिलेंगे, मतलब 4 के साथ 4 फ्री। वैसे ही 6 पोस्टर्स के साथ 8 पोस्टर्स फ्री मिलेंगे और 10 पोस्टर्स के साथ 15 पोस्टर्स। मैं बता दूं कि ये लिमिटेड टाइम ऑफर है और कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है, तो मिस नहीं करना चाहते ये ऑफर तो drapster.com से ये पोस्टर जरूर एक बार चेकआउट करना। तो यार ये थी इस वीक के अपडेट्स, होप सो कि आप पूरी तरह से अपडेटेड हो गए होगे। इफ हाँ तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना एंड ऑब्वियसली चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। जोकर के ट्रेलर का ब्रेकडाउन देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और गॉडजिला के यूनिवर्स को समझने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi be nerd.